हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel online coaching tips में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे झारखंड सहायक अध्यापक के बारे में। जी हाँ दोस्त, इस वक्त का एक अच्छी खबर निकल कर आ रहा है, ईपीएफ पेंशन के साथ मिलेगा कल्याण कोष की राशि। ठीक है, यानी कि ईपीएफ पेंशन के साथ अब जो है कि पारा शिक्षकों को मिलेगा कल्याण कोष की राशि। सिर्फ इन पारा शिक्षकों को मिलेगा, किन किन पारा शिक्षकों को मिलेगा और कब से मिलेगा मैं आप लोग इस वीडियो में बता, बताऊंगा, पूरा डिटेल्स में आपको जानकारी दूंगा। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर और नोटिफिकेशन को ऑन कर, ताकि इस तरह जो भी अपडेट आएगा आपको इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा, वो भी सबसे पहले। तो देखते हैं कि क्या है अपडेट ईपीएफ पेंशन और एक कल्याण कोष को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दिया गया है कि पारा शिक्षकों को मिलेगी कल्याण कोष से राशि। ठीक है, तो दिया गया है कि राज्य के पारा शिक्षकों को कल्याण कोष से राशि दी जाएगी, इसके लिए आवश्यक प्रक्रिया शुरू की गई है। झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा सभी जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र भेजा गया है। जिलों को भेजे गए पत्र इस वर्ष तीन मार्च से बीस सितंबर तक सेना सेवानिवृत्त हुए या जिन पारा शिक्षकों का निधन हो गया है, यानी कि तीन मार्च से बीस सितंबर तक जितने भी पारा शिक्षक का निधन हो गया है उनके नाम और जानकारी मांगी गई है। शिक्षकों को कितनी राशि दी जाएगी इस पर निर्णय तीन अक्टूबर को होने वाली बैठक में लिया जाएगा, यानी कि तीन अक्टूबर पर एक बैठक किया जाएगा, उस बैठक पर आपका निर्णय लिया जाएगा। शिक्षा परियोजना द्वारा जिला को भेजे गए पत्र में शिक्षक का नाम, शिक्षक की शैक्षणिक योग्यता, नियुक्ति के बारे में जानकारी मांगी गई है। शिक्षकों को ईपीएफ बीमा का लाभ देने, कल्याण कोष में शिक्षकों के अंशदान को लेकर तीन अक्टूबर को बैठक होगी। कल्याण कोष के लिए राज्य सरकार द्वारा दस करोड़ रुपए का अंशदान किया गया है। इसके अलावा शिक्षक भी एकमुश्त एक वर्ष के अंशदान की राशि जमा करेंगे। कल्याण कोष में पारा शिक्षकों के अलावा बीआरपी, सीआरपी व कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के शिक्षक को भी शामिल किया जाएगा। ठीक है, यानी कि यहाँ पर आपका डेट दिया गया है कि तीन मार्च से बीस सितंबर तक जितने भी शिक्षक अगर सेवानिवृत्त या फिर निधन हो गया है उन शिक्षकों को जो है कि कल्याण कोष का राशि दिया जाएगा। और अब तीन अक्टूबर को इसका बैठक किया जाएगा, उसमें आपका निर्णय लिया जाएगा, क्या निर्णय दिया जाएगा या फिर नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में आप लोग को इतना ही अपडेट दिया गया। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किए ताकि सभी को जानकारी मिल सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।